नमस्कार, आप देख रहे हैं jio news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक jio news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर jio news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
पंजाब में एक दिसंबर से लगेगा नाइट कर्फ्यू, कोविड 19 के नियमों को तोड़ने पर देना होगा दोगुना जुर्माना। जी हां, कोरोना को फिर से बढ़ते हुए प्रकोप के मद्देनजर पंजाब की सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सभी शहरों और कस्बों में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रात में कर्फ्यू लगाने का आदेश दिया है। पंजाब सरकार का यह आदेश राज्य में 1 दिसंबर से प्रभावी होगा। इसी के साथ ही राज्य में कोरोना के दौरान नियमों का पालन न करने पर दोषी को डबल जुर्माना भरना होगा। फाइन को 1000 कर दिया गया है। पंजाब इसके अलावा रात को नौ बजकर तीस मिनट के बाद से सभी होटल, रेस्तरां और विवाह स्थल को बंद करने को कहा गया है। राज्य की सरकार द्वारा 15 दिसंबर को इस पाबंदी की समीक्षा की जाएगी। आपको बता दें कि देश के अन्य राज्यों के मुकाबले पंजाब में कोरोना कुछ हद तक कम हुआ है। लालू यादव के वायरल ऑडियो पर बीजेपी विधायक ललन पासवान ने कहा, मुझे फोन करके उन्होंने स्पीकर को तत्काल गिराने की बात की। जी हां, बिहार विधानसभा स्पीकर के चुनाव में एनडीए उम्मीदवार ने जीत दर्ज की है। बीजेपी के विजय सिन्हा नए विधानसभा स्पीकर चुने गए हैं, लेकिन इससे पहले लालू यादव के कथित ऑडियो को लेकर जमकर बयानबाजी हुई है। साथ ही बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने आरोप लगाया कि आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने बीजेपी विधायक ललन पासवान को महागठबंधन के पक्ष में वोट करने के लिए प्रलोभन दिया। इसी बीच पूरे मसले पर बीजेपी विधायक ललन पासवान ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि मुझे फोन पर लालू प्रसाद यादव ने स्पीकर को तत्काल गिराने की बात की। बीजेपी विधायक ललन पासवान ने कहा कि लालू जी का फोन आया था तो मेरे पीए ने फोन उठाया, मुझे लगा बधाई के लिए फोन किया होगा। वो कहने लगे कि स्पीकर को गिराना है, तत्काल गिराना है। हमने ऐसा करने से मना कर दिया। बिहार में सियासी घमासान जारी, सुशील कुमार मोदी बोले, लालू यादव ने एनडीए विधायक को महागठबंधन के पक्ष में मतदान करने के लिए दिया प्रलोभन। जी हां, बिहार में नई सरकार बनने के बाद भी सियासी ड्रामा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार किसी न किसी मुद्दे के चलते बयानबाजी का दौर शुरू है। इसी बीच बिहार के डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने आरजेडी चीफ लालू प्रसाद यादव पर बड़ा आरोप लगाते हुए हमला बोला। उन्होंने कहा कि लालू यादव रांची जेल से एनडीए उम्मीदवार को फोन करके महागठबंधन के पक्ष में वोट करने के लिए प्रलोभन भी दे रहे हैं। आपको बता दें कि सुशील मोदी ने यह ट्वीट करते हुए लालू यादव पर आरोप लगाया है।
हाँ पासवान जी बधाई।
जी प्रणाम चरण स्पर्श आपका ठीक है।
खुश रहिए खुश रहिए।
<laughs> जी अच्छा लगा ठीक है।
अच्छा सुनो हम लोग तुमको आगे भी बढ़ाएँगे वहाँ अब बने मैंने तुम कल जो स्पीकर का चुनाव है उसमें हम लोग का साथ दो तो उसका हम तुमको बनाएँगे मंत्री बनाएँगे कल तो इनको हम लोग गिरा देंगे समझे ना?
हाँ। हाँ सर हम पार्टी में नहीं सर मैंने क्या करें?
हाँ तो इसमें मतलब पार्टी में है तो एबसेंट हो जाओ ना।
हम्म, अच्छा
पार्टी में हो तो एबसेंट हो जाओ।
अच्छा अच्छा ठीक है।
कोरोना हो गया था। फिर तो स्पीकर हमारा हो जाएगा तो हम लोग देख लेंगे ना।
हाँ अच्छा अच्छा। पार्टी में है सर थोड़ा सा ठीक है सर।
अरे बेकार का एबसेंट हो जाओ तुम।
मध्य प्रदेश विधानसभा उपचुनाव में हार के बाद इमरती देवी ने कैबिनेट से दिया इस्तीफा। जी हां, मध्य प्रदेश में विधानसभा उपचुनाव के बाद एक बार फिर सियासी हलचल तेज हो गई है। दरअसल ज्योतिरादित्य सिंधिया की बेहद करीबी इमरती देवी ने उपचुनाव में हार के बाद मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। इमरती देवी ने अपना इस्तीफा देने के बाद कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इसे स्वीकार करें या न करें, उनका अधिकार है। आपको ज्ञात हो कि हाल ही में विधानसभा उपचुनाव में इमरती देवी अपने रिश्तेदार सुरेश राजे से चुनाव हार गई हैं। वे राज्य की डबरा सीट से बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ी थी, जो कि सबसे हाई प्रोफाइल सीट थी। उन्हें कांग्रेस के सुरेश राजे ने चुनाव में हरा दिया। भारत से सामान्य व्यापार संबंध बहाल करने के लिए चाइना ने फिर किया आग्रह। जी हां, भारत द्वारा नवीनतम प्रतिबंध के तौर पर 43 चीनी मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाए जाने से व्यथित चीन ने बुधवार को भारत सरकार से पारस्परिक हित में व्यापार संबंधों को बहाल करने का आग्रह किया है। नई दिल्ली में चीनी दूतावास द्वारा जारी एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि चीन और भारत एक दूसरे के लिए खतरों के बजाय विकास के अवसर हैं। दोनों पक्षों को आपसी लाभ और बातचीत और संवाद के आधार पर द्विपक्षीय आर्थिक और व्यापारिक संबंधों को वापस पटरी पर लाना चाहिए। Alibaba Express, TikTok, Snack video सहित चीन के 43 मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाने के भारत सरकार के फैसले से संबंधित एक मीडिया सवाल का दूतावास जवाब दे रहा था। बयान में कहा गया है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी शासन चीन के मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाए जाने के लिए भारतीय पक्ष द्वारा बार-बार बहाने के रूप में राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देने का कड़ाई से विरोध करता है।